हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 30 सितंबर। आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 30 सितंबर 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो ध्यान से देखिएगा, पूरी वीडियो डिटेल में आपको समझाई गई है। रिवीजन पॉइंट अब से एंड में रखा जा रहा है, तो फिर वीडियो को आप शुरुआत में देखिए करंट अफेयर और एंड में आपका रिवीजन कराया जाएगा पिछले दिन का, ठीक है ना। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। इसकी पीडीएफ वगैरह आपको MJT ऐप पर ही मिलेगी। एज यूजुअल डिटेल पीडीएफ और क्विज के लिए आप MJT ऐप डाउनलोड करें। पहला क्वेश्चन आपके सामने आज की वीडियो से है कि अभी हाल ही में 29 सितंबर को किस थीम के साथ विश्व हृदय दिवस मनाया गया, यानी कि कल विश्व हृदय दिवस जो मनाया गया उसकी थीम क्या थी। तो उसकी थीम थी यूज हार्ट नो हर्ट, यानी हार्ट को इस्तेमाल करने के लिए, दिल को इस्तेमाल करने के लिए दिल को पहले जानना जरूरी है, दिल को जाने। तो वर्ल्ड हार्ट डे प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है ये 29 सितंबर को। दोस्तों हृदय गति से ना आजकल बहुत ज्यादा मतलब एक ट्रेंड सा बन गया है हार्ट अटैक। हार्ट अटैक की वजह से बहुत सारी मौतें हो रही हैं। अब इसमें कोई एज लिमिट, पहले क्या होता था, पहले 40-45 साल के ऊपर के लोगों में ऐसा देखने को मिलता था, लेकिन अब इसमें कोई एज लिमिट, कोई एज का बाउंडिंग ड्यूरेशन नहीं रह गया है। 18 साल के बच्चे या कहें कि युवा या फिर 30 साल के, 35 साल, 25 साल, बहुत सारे मामले ऐसे देखने को मिले हैं। आप आजकल देख रहे होंगे सोशल मीडिया पर बहुत सारे वीडियोस भी आ रहे हैं। तो इसके लिए हार्ट के प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए क्या-क्या चीज़ें खाएं, क्या-क्या चीज़ें ना खाएं, रूटीन कैसा रहे, ये सारी चीज़ों के लिए ये दिवस मनाया जाता है। मतलब एक प्रकार से अवेयरनेस फैलाई जाए, क्योंकि बहुत सारे जो एक्सपर्ट्स हैं, वो डॉक्टर्स हैं, वो सब यही रिकमेंड करते हैं कि इसमें आजकल की जो दिनचर्या है यही सबसे बड़ी वजह रही है। हालांकि मेरी भी कुछ ठीक-ठाक नहीं है यहाँ पर दिनचर्या, लेकिन इस पर हम लोग काम कर रहे हैं, सुधार कर रहे हैं। आने वाले दिनों में रूटीन अच्छे से सेट हो जाएगा। एक्चुअली में आप लोग को डेली करंट अफेयर देखना देना होता है, तो कभी-कभी रात भर जगना पड़ जाता है या रात भर में बहुत सारी मेहनत कर करके तो आपको लाना पड़ता है। लेकिन इन चीज़ों पर मैं काम कर रहा हूँ और आप लोग भी उम्मीद है कि आप इस पर काम करेंगे। अगर आपका रूटीन थोड़ा सा इधर उधर है तो इस पर प्रयास कीजिए जिससे सुधार देखने को मिले। साथ ही साथ नमक कम खाएं। देखिए मैं यहाँ पर थोड़ा सा करंट अफेयर से हट करके थोड़ा पर्सनल गाइडेंस आपको दे रहा दे रहा हूँ, इसको थोड़ा सा यूज कीजिए जो मैंने रिसर्च में पाया हुआ है, एक्सपर्ट्स वगैरह के इंटरव्यूज वगैरह सुन करके। 5 ग्राम से ज़्यादा जो है ये नमक ना यूज़ करें। जहाँ पर आप खाना खाने बैठते हैं डाइनिंग टेबल पर, यहाँ पर अगर नमक की डिब्बी जो एक्स्ट्रा रखी जाती है वो रखी है तो उसको तुरंत हटाएं, क्योंकि ऊपर से नमक डालना और ज़्यादा खतरनाक घातक होता है। इसके अलावा जो आप ये चिप्स वगैरह ये सब खाते हो ये बिल्कुल मत करो, खाओ, ये सब बंद कर दो। जितने भी ये फास्ट फूड हैं, ठीक है, चाउमीन साउमीन जो भी है, इसको सबको बंद करो। घर का खाना खाओ, हरी सब्जियां वगैरह ज़्यादा खाओ, यूज़ करो, ठीक है। ये सब कुछ तरीके हैं जिनकी वजह से कोलेस्ट्रॉल का लेवल मेंटेन किया जा सकता है और जो ब्लॉकेज होती है आर्टरी ब्लॉकेज, उनको थोड़ा कम किया जा सकता है, ठीक है, जिससे ऐसे हार्ट अटैक वाले खतरे से बचा जा सकता है। यहाँ पर हम लोग बात करेंगे 29 सितंबर की, तो थीम है यूज हार्ट नो हर्ट, जो कि इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। विश्व हृदय दिवस आधिकारिक रूप से तो 1999 में इसको स्थापित किया गया था, लेकिन पहली बार 2000 में ये मनाया गया। आगे बढ़ते हैं।
ये प्रमुख दिवस हैं सितंबर महीने के, आज आखिरी दिन है सितंबर महीने का, तो आज हम लोग पूरा अच्छे से रिकॉल कर लेंगे। तो देखो दोस्तों, 2 सितंबर को विश्व नारियल दिवस मनाया गया, 5 सितंबर को राष्ट्रीय शिक्षक दिवस मनाया गया, 5 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय चैरिटी दिवस मनाया जाता है, 8 सितंबर को इंपॉर्टेंट डे है अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता दिवस। इसके अलावा 8 सितंबर को विश्व फिजियोथेरेपी दिवस मनाया जाता है, 9 सितंबर को विश्व ई वाहन दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा 10 सितंबर को विश्व आत्महत्या रोकथाम दिवस, 14 सितंबर को राष्ट्रीय हिंदी दिवस मनाया जाता है, 15 सितंबर को इंजीनियर्स डे, 15 सितंबर को ही अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा 15 सितंबर को विश्व लिम्फोमा जागरूकता दिवस मनाया जाता है। ओजोन संरक्षण दिवस ये 16 सितंबर को मनाया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट, और विश्व रोगी सुरक्षा दिवस मनाया जाता है 17 सितंबर को। इसके अलावा 18 सितंबर को विश्व बांस दिवस, 21 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस और 21 सितंबर को ही विश्व अल्जाइमर दिवस मनाया जाता है। 22 सितंबर को विश्व रोज दिवस, 22 को ही विश्व राइनो दिवस, 23 सितंबर को अंतर्राष्ट्रीय सांकेतिक भाषा दिवस, 25 सितंबर को अंत्योदय दिवस और 25 सितंबर को ही मनाया जाता है विश्व फार्मासिस्ट दिवस। 26 सितंबर को पर्यावरण स्वास्थ्य दिवस, 27 सितंबर को मनाया जाता है विश्व पर्यटन दिवस और 28 सितंबर को विश्व रेबीज दिवस मनाया जाता है। इसके अलावा विश्व हृदय दिवस मनाया जाता है 29 सितंबर को। ठीक है, इसका जो इमेज फॉर्मेट है इसको मैं WhatsApp Channel पर भेज दूंगा, तो WhatsApp Channel जिन लोगों ने नहीं ज्वाइन किया है लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, WhatsApp Channel जाइए फटाक से डाउनलोड कीजिए। इमेजेस के माध्यम से बहुत सारी चीजें वहां पर कंटेंट प्रोवाइड किए जा रहे हैं आपको। हाल ही में कहां पर देश के पहले कार्टोग्राफी संग्रहालय का उद्घाटन किया गया? तो देश का पहला कार्टोग्राफी संग्रहालय दोस्तों ये अभी हाल ही में उत्तराखंड के मसूरी में, उत्तराखंड के मसूरी में स्थापित किया गया है, इसका उद्घाटन किया गया है अभी हाल ही में। ठीक है, तो ये जॉर्ज एवरेस्ट कार्टोग्राफी संग्रहालय के नाम से जाना जाएगा। जॉर्ज एवरेस्ट ये कौन थे? जॉर्ज एवरेस्ट एक्चुअली में ये इसी जगह में रहते थे, मसूरी में ही ये रहते थे और ये वही हैं जिनके नाम पर माउंट एवरेस्ट का नाम पड़ा है। माउंट एवरेस्ट तो आप जानते ही हो, जिसे नेपाल में सागर माथा कहते हैं, दुनिया की सबसे ऊंची चोटी है ये। ठीक है, तो माउंट एवरेस्ट का जो नाम पड़ा था ना एवरेस्ट, इन्हीं जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर पड़ा था। ये जॉर्ज एवरेस्ट यहीं पर जाकर के रहते थे। तो कार्टोग्राफी जो नक्शा जो, जो बनाया गया है, ये मतलब ये संग्रहालय, ये इन्हीं के घर को बना दिया गया है, इनके निवास स्थान को ही संग्रहालय यानी म्यूजियम के रूप में बना दिया गया है। कार्टोग्राफी नक्शे की खोज और बनाने के बारे में ये स्थापित किया गया है। तो इसका उद्घाटन विश्व के विश्व पर्यटन दिवस के दिन यानी कि 27 सितंबर के दिन ये हुआ है। इसके अलावा ये देश का पहला कार्टोग्राफी संग्रहालय है। अब देश का पहला है तो देश का पहला पिछले दिनों में क्या कब कब चर्चा आया था, पहला पहली पहले, उसको हम लोग रिकॉल कर लेते हैं। तो देखो, भारत का पहला लाइट हाउस आपको याद होगा गोवा में स्थापित किया गया है। देश का पहला एयर फाइबर अभी पेश किया है जियो ने, जियो एयर फाइबर पेश किया है जो कि वायरलेस होगा, फाइबर इंटरनेट प्रोवाइड करना। भारत का पहला सोलर सिटी दोस्तों सांची मध्य प्रदेश में बना है, कर्क रेखा पर स्थित है ये। देश का पहला सोलर मिशन आदित्य एल वन जो इसरो ने भेजा है, जिसका रॉकेट का नाम है, रॉकेट का नाम है P S L V सी फिफ्टी सेवन का एक्सेल वर्जन। तो इस रॉकेट से इसरो ने भेजा पहली बार सौर मिशन, ठीक है, एल वन पॉइंट पर। भारत का पहला सोलर रूफ साइकिलिंग ट्रैक ये हैदराबाद में बनाया गया है। इसके अलावा भारत का पहला night street racing street circuit ये चेन्नई में है। इसके अलावा इसके अलावा मैंने आपको बताया मोटो जीपी भारत जो हुआ वो भी पहली बार हुआ। मोटो जीपी भारत रेस हुआ, ये भी भारत में पहली बार हुआ। और ये कहाँ पर हुआ? ये बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट में हुआ। बुद्धा इंटरनेशनल सर्किट है ग्रेटर नोएडा में, याद रखना इंपॉर्टेंट है। अगला, अब यहाँ उत्तराखंड के बारे में हम लोग जान लेते हैं। देखो उत्तराखंड ना एक्चुअली में उत्तर प्रदेश ही था पहले। उत्तर प्रदेश से ये 9 नवंबर को 9 नवंबर को सन 2000 में अलग हुआ। 13 जिले लेकर के टूटा था, आज भी इसके 13 ही जिले हैं। जब ये अलग हुआ तब इसे कहते थे उत्तरांचल, लेकिन उत्तरांचल से उत्तराखंड नाम पड़ा इसका 2007 में। 2007 में नाम इसका उत्तराखंड कर दिया गया। इसके अलावा ये अपना बॉर्डर किससे किससे शेयर करता है? उत्तर प्रदेश से शेयर करता है, हिमाचल प्रदेश से, हरियाणा से भी शेयर करता है, नेपाल इधर है और इधर ये तिब्बत या कहे चाइना है। यहाँ के सीएम है पुष्कर सिंह धामी, बीजेपी पार्टी से हैं। देहरादून और गैरसैंण इसकी दो कैपिटल है। देखो गैरसैंण को ना अभी समर कैपिटल बनाया गया था, ये समर कैपिटल है और ये है विंटर कैपिटल, यानी कि शीतकालीन राजधानी विंटर ये है और ये ग्रीष्मकालीन राजधानी है गैरसैंण। यहाँ के गवर्नर हैं लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह। भीमताल, नैनी नैनी झील, नैनीताल, सप्तऋषि कुंड और इसके अलावा सात ताल, माता ताल, राकस ताल, ये सभी झीलें यहाँ पर है, उत्तराखंड में है। उत्तराखंड को देवभूमि के नाम से भी जाना जाता है। जिम कार्बेट नेशनल पार्क, ये देखिए सबसे पुराना नेशनल पार्क है, ये first national park of India है, ठीक है। 1936 में इसे 1936 में इसे बनाया गया था, घोषित किया गया था राष्ट्रीय पार्क। और जिम कार्बेट नेशनल पार्क ये इसका नाम पहले था क्या? Hailey national park. Hailey national park था, हेली से इसका नाम बदल करके जिम कार्बेट किया गया, जिम कार्बेट किया गया और अभी नाम फिर से बदल दिया गया है, इसका नाम बदल करके अब रामगंगा कर दिया गया है। ये नाम हो गया रामगंगा नेशनल पार्क क्योंकि ये रामगंगा नदी के किनारे है। आपसे ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, निम्न में से कौन सा नेशनल पार्क है जो रामगंगा नदी के किनारे स्थित है, तो आप बताएंगे Jim Corbett national park, that is first national park of India. Rajaji राष्ट्रीय उद्यान है, नंदा देवी उद्यान है, गंगोत्री राष्ट्रीय उद्यान है। माना नीति लिपुलेख ये तीन महत्वपूर्ण दर्रे हैं, इनको आप याद रखेंगे। छपेली, छोलिया, हारुल, गढ़वाली, कजरी ये प्रमुख यहाँ के लोक नृत्य हैं। एक मैंने आपको बताया था फूलदेई त्योहार, फूलदेई त्योहार याद रखिएगा, फूलदेई छम्मादेई, ठीक है, ये त्योहार भी आप याद रखिएगा। तेरह जिले हैं, सत्तर विधानसभा में सीटें, लोकसभा में पांच और राज्यसभा में तीन सीट यहाँ से जाती है। आगे बढ़े, अगला, सितंबर 2023 में वैज्ञानिकों ने आठवां महाद्वीप खोज निकाला है। ये कहां पर स्थित है या इसका क्या नाम है? तो देखो दोस्तों, अब तक आपने बचपन से पढ़ा कि सात महाद्वीप हैं, ठीक है, पांच महासागर हैं, लेकिन अब एक और महाद्वीप खोजा गया है। एक्चुअली में अभी इसकी पुष्टि हुई है ऑफिशियल, सुगबुगाहट तो बहुत पहले से हो रही थी इसकी। ये आठवां महाद्वीप जो है इसका नाम है जीलैंडिया। जीलैंडिया जो है ये इसका नाम है आठवें महाद्वीप का। और ये कहाँ पर स्थित है पता है? ये स्थित है न्यूजीलैंड के। जो न्यूजीलैंड देखते हो ना, जैसे कि यहाँ पर आप देखोगे ये ऑस्ट्रेलिया है, दिख रहा होगा आपको। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के पास में यहाँ पर आपको जीलैंडिया दिख जाएगा। जीलैंडिया एक्चुअली में देखो पहले ना न्यूजीलैंड को ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप का ही हिस्सा माना जाता था, लेकिन अब इसके खोजे जाने के बाद से अब हम लोग कहेंगे कि न्यूजीलैंड जो है वो जीलैंडिया में है। जीलैंडिया को जब देखा गया बहुत ही अच्छे तरीके से, गहन तरीके से, तो देखने को मिला कि बहुत सारा इसका हिस्सा जो है, लगभग चौरानवे परसेंट हिस्सा जो है वो पानी में डूबा हुआ है। बाकी केवल छह परसेंट हिस्सा ही ऊपर है, जिसे हम लोग न्यूजीलैंड के नाम से जानते हैं आज के टाइम पर। लेकिन इसके आसपास भी जमीनें हैं, इसके भी अवशेष पाए गए हैं, इसीलिए इसे आठवां महाद्वीप कहा जा रहा है। देखो महाद्वीप जो है या द्वीप जो है ये सब क्या है, इसको समझो पहले। अगर कोई छोटी बॉडी है, जमीन का कोई छोटा सा हिस्सा है, उसके चारों तरफ समुद्री पानी है, तब वो होगा द्वीप। अगर कोई एक देश है या कोई राज्य हो सकता है छोटा सा, किसी का किसी का यूनियन टेरिटरी हो सकता है या छोटा सा कोई देश हो सकता है, तो ये सब द्वीप कहलाएंगे। जैसे देश की बात करें एग्जाम्पल में तो मालदीव है, श्रीलंका है, ये सब देश हुए। अगर हम लोग राज्य की या यूनियन टेरिटरी की बात करें तो अपना अंडमान निकोबार है, लक्षद्वीप है, ये सभी द्वीप हुए। लेकिन जब वही भूभाग बहुत बड़ा हो, इतना बड़ा हो कि कम से कम दो या दो से अधिक देश उसके अंदर हो, ऐसा कोई जमीन वाला हिस्सा हो, तब उसे कहेंगे महाद्वीप। ठीक है ना, चारों तरफ पानी होना चाहिए, वो भी समुद्री। दूसरा चीज, अगर यही सेम इसका उल्टा कर दिया जाए, यानी कि छोटा सा हिस्सा एक ऐसा है जिसके चारों तरफ जमीन है और बीच में पानी है, तब वो कहलाएगा झील। और वही बड़ा सा हिस्सा है और चारों तरफ जमीन है लेकिन बड़ा सा हिस्सा है जो पानी से भरा हुआ है, तब उसे कहेंगे सागर। ठीक है, अब अगर ये खुला है चारों तरफ तब उसे कहेंगे महासागर। ठीक, अब देखो ये यहाँ पर महाद्वीप की बात हो रही, तो यानी कि यहाँ पर बहुत बड़ा भूभाग है जो छिपा हुआ है। अब इसमें देखने को ये पता चला कि चौरानवे परसेंट हिस्सा समुद्र के अंदर डूबा हुआ है और ये हुआ है। एक चीज और, एक चीज और देखो, गोंडवाना नाम का एक सुपर कॉन्टिनेंट हुआ करता था, उसी कॉन्टिनेंट से ये भी टूटा हुआ हिस्सा माना जाता है। एक्चुअली में भूगोल में आप लोग पढ़ते होंगे कि पहले ना टेक्टोनिक प्लेट्स हुआ करते थे, वो टेक्टोनिक प्लेट्स जो है वो टूटी आपस में। पहले पूरा एक ही था, पृथ्वी में एक ही जमीनी हिस्सा था, धीरे धीरे समय के अनुसार वो सब टूटी, अपना भारत भी टूट करके अलग हुआ। मैं यहाँ पर इमेज लाने की कोशिश करता हूँ। दरअसल पहले पूरी पृथ्वी ना सिर्फ जमीनी हिस्सा जो है वो एक ही जगह पर था, समुद्री हिस्सा एक जगह पर था। धीरे धीरे समय के अनुसार दरारें आई, दरारों के बाद सब अलग होना शुरू किए, टुकड़ों टुकड़ों में बंटना शुरू हुए। कुछ टुकड़े तो जाकर के दूसरे वाले में चिपके, ठीक है, जैसे अभी इंडिया वाला जो है भाग ये दूसरे में जाकर के चिपका है। देखो अब यहाँ पर अगर देखोगे तो ये अरेबियन प्लेट था, यहाँ ये इंडियन प्लेट है, यहाँ फिलीपीन प्लेट है, यहाँ पर देखिए यहाँ नॉर्दर्न अमेरिकन प्लेट है, ये कैरेबियन प्लेट है, ये साउथ अफ्रीकन प्लेट है, ऐसे ये पैसिफिक प्लेट है, कोकोस प्लेट है, ऐसे बहुत सारे प्लेटें यहाँ पर अलग अलग रूप में टूटी हैं समय के साथ साथ। यहाँ पर अगर आप देखोगे ये जो इंडिया है ना, ये पहले कहा जाता है यहाँ पर था, यहाँ पर था, उसके बाद फिर ये यहाँ से यहाँ से टूट करके जा करके यहाँ भिड़ा, और भिड़ने के बाद ये इतना तेजी से भाई यहाँ से टूट करके जा करके जब दूसरे में भिड़ेगा तो फिर ऑब्वियस सी बात है जब ऐसे लड़ेगा टकराएगा तो ऐसे उठेगा, तो जब ऐसे टकराया तो ऐसे उठा, तो जो ये हिस्सा उठा उसे ही कहते हैं हिमालय, ठीक है। इसीलिए कहते हैं ना हिमालय सबसे नवीनतम वलित पर्वत है, सबसे नया वाला पर्वत है, है ना। तो पर्वत का निर्माण हिमालय का ऐसे ही हुआ है, जाकर के लड़ा है, ऐसा नहीं पूरा उसमें बर्फ ही जमा है। वो तो बाद में जब वहां पर वो इतना ऊंचाई पर हो गया स्थिति कि वहां से मौसम इधर से उधर हो नहीं पाए, तो इसलिए बर्फ जमना वहां पर शुरू हो गया और उसके बाद आज माउंट एवरेस्ट बर्फीला हो गया है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर और ऐसे ही यहाँ पर ये, ये प्लेट जो है ये यहाँ से ऐसे टूट कर निकला है। तो इस मैप से आप अच्छे से समझ सकते हो। फिलहाल बहुत ज्यादा डिटेल आपको समझना है तो आप ज्योग्राफी की क्लास में आइए हमारे। और यहाँ पर ये जीला इंडिया के बारे में बताया जा रहा है कि जीला इंडिया जो है ये यहाँ से टूटा होगा, ठीक है। अब आपको बात समझ में आई। तो ये गोंडवाना नाम का एक सुपर कॉन्टिनेंट का हिस्सा था जो कि 10.5 करोड़ साल पहले ये टूटा था, अलग हुआ था। आगे अब बढ़ते हैं। हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार कौन सा शहर ग्रीन ऑफिस स्पेस में सबसे आगे है? तो ग्रीन ऑफिस स्पेस में सबसे आगे है बेंगलुरु। ग्रीन ऑफिस स्पेस क्या होता है? मतलब एक ऐसा ऑफिस स्पेस जहां पर, जहां पर हरी भरी, ताजी ताजी हवा आ सके, ठीक है, और कुछ ऐसी चीजें की गई हों। देखो जैसे कि यहाँ पर आप इमेज के माध्यम से समझ सकते हो, ये एक ट्रेंड सा चलता जा रहा है कि शुद्ध वायु शुद्ध हवा मिले, और इसके लिए ऑफिसेज में यहाँ बालकनी में और सब जगहों पर ऐसे पौधे लगाए जा रहे हैं। ये बेंगलुरु में, मुंबई वगैरह में बहुत जगहों पर ये तेजी से हो रहे हैं, ठीक है, डेवलप्ड जो सिटीज हैं उसमें। और भारत में देखिए यहाँ पर, यहाँ पर एक रिपोर्ट भी सामने आई है कि कौन सा शहर टॉप पर रहा है ग्रीन ऑफिस में, तो इसमें टॉप पर बेंगलुरु रहा है। कुछ इस प्रकार से पूरा, पूरी बिल्डिंग में ही ना हरा हरा ये छाया रहता है, तो इससे एक तो छाया भी आती है और दूसरा जो है शुद्ध हवा भी आती है। तो ये ग्रीन ऑफिस बिल्डिंग कहलाती है। इस मामले में बेंगलुरु टॉप पर रहा है। ये रिपोर्ट सीआईआई के द्वारा जारी किया गया है, कॉन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री के द्वारा। Indian real estate taking giant study 2023 mid year outlook, ये रिपोर्ट का नाम है जिसमें ये बताया गया है बात। इसमें कहा गया है पिछले छह प्रमुख भारतीय शहरों में अगर ग्रीन सर्टिफाइड ऑफिस की बात की जाए तो 36% की वृद्धि देखी गई है। यानी अब भारत में बहुत सारे जो प्रमुख शहर हैं वो ग्रीन ऑफिस की तरफ बढ़ रहे हैं धीरे धीरे। आगे बढ़ते हैं। हाल ही में इंटेल इंडिया का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया? तो इंटेल इंडिया ने अपना अध्यक्ष नियुक्त किया है गोकुल सुब्रमण्यम को। इंटेल ने इंडिया में जो उसकी यूनिट है उसका अध्यक्ष नियुक्त किया है गोकुल सुब्रमण्यम को। ये रहे गोकुल सुब्रमण्यम, ये 11 सालों से अधिक इंटेल में सेवा दे चुके हैं। इंटेल आप जानते होंगे प्रोसेसर बनाने वाली एक कंपनी है, प्रोसेसर चिप वगैरह सब कुछ वो बनाती है, बहुत पुरानी कंपनी है। इंटेल के द्वारा ही, इंटेल के द्वारा ही इंटेल 4000 4004 या कहें 4004 जो भी पढ़ो आप, ये नाम से पहला पहला माइक्रो प्रोसेसर लॉन्च किया गया था। First micro processor of the world यही था, ठीक है, जो लॉन्च किया गया था। इंटेल की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी, कैलिफोर्निया में हेडक्वार्टर है यूएसए में, और इसके सीईओ का नाम याद रखिएगा, इसके सीईओ हैं पैट गालसिंगर। कौन है? पैट गालसिंगर। अब यहाँ पर पिछले कुछ दिनों में जो नियुक्तियां हों उनको याद करेंगे हम लोग। सबसे इंपॉर्टेंट जो इससे रिलेट कर सकते हैं हम लोग वो है दोस्तों कौन? वो है रजनीश कुमार। रजनीश कुमार, क्योंकि इनको मास्टर कार्ड इंडिया ने अपना चेयरमैन नियुक्त किया है। मास्टर कार्ड इंडिया के ये बने हैं, इंटेल इंडिया के वो बने हैं, ठीक है ना, इंटेल इंडिया के गोकुल सुब्रमण्यम बने हैं। इसको आपको ऐसे रोजाना देख लेना है, एक बार अगर रोजाना ऐसे नजर दौड़ाते रहोगे चीजें याद होने लगेंगी, ठीक है। यही सबसे बेस्ट तरीका है इसको तैयार करने का। संयुक्त राष्ट्र जनसंख्या कोष भारत यूएनएफपीए 2023 की रिपोर्ट के अनुसार कब तक भारत में बुजुर्ग की आबादी 20% से अधिक हो जाएगी? दोस्तों अभी हाल ही में संयुक्त राष्ट्र की जनसंख्या कोष ने यानी कि यूनाइटेड नेशन की पॉपुलेशन फंड ने एक एक रिपोर्ट जारी की है। इसमें इन्होंने बताया है कि भारत जो है ना 2050 तक भारत 20% ज्यादा वृद्धि देखेगा अपने बुजुर्ग हैं उनके पॉपुलेशन में, यानी 2050 तक पॉपुलेशन जितना आज के टाइम पर बुजुर्गों की है वो 20% और बढ़ जाएगी। फिलहाल इस पर आपका क्या कहना है आप जरूर बताइएगा, क्योंकि बहुत सारे जो है कारणों से उतना लाइफ स्पैन रह नहीं पा रहा है आजकल इंडिया में भी, इंडिया का वर्ल्ड वाइड में भी बहुत लंबा लाइफ स्पैन पा नहीं पा रहे हैं। 2050 तक की बात कर रहे हैं हम लोग, यानी अगले 30 साल की बात कर रहे हैं। तो अगले 30 साल में वही होंगे जो आज के टाइम पर 40 साल के आसपास में हैं, वही आगे चल करके बुजुर्ग होंगे, 60-70 के साल में होंगे। इस पर आपकी क्या राय है आप जरूर बताइएगा कि क्या वाकई में 20% बुजुर्गों की संख्या बढ़ेगी या बीच में ही निपट जाएंगे। यहाँ पर देखो ये भी बताया गया है कि महिलाओं की संख्या जो है ये बुजुर्गों में, बुजुर्ग महिलाओं की संख्या ये इनकी लाइफ स्पैन ज्यादा है, यानी जीवन प्रत्याशा ज्यादा है, ये महिलाएं ज्यादा जीती हैं, जीती हैं, ठीक है, दादी लोग जो है ये ज्यादा जीती हैं। तो यूनाइटेड नेशन के पॉपुलेशन फंड ने ये रिपोर्ट जारी करके बताया है कि बुजुर्ग की आबादी लगभग दोगुनी हो जाएगी और 20% से बढ़ जाएगी। अब ये 20% छोटे मोटे देश की बात होती तो कोई और बात थी, भारत जैसे देश की बात हो रही है 20%, भारत जैसे इसका 20% मतलब समझ रहे हो 142 करोड़ का 20%, इतना तो बुजुर्ग ही हैं, केवल केवल बुजुर्ग हैं जो 60 से ऊपर हैं, बाकी वाले में बाकी हैं। अच्छा एक चीज और, आप अगर चाहते हो इसी बार पेट क्वालिफाई हो जाए, आप बुजुर्ग ना कहलाओ, तो आप जो है पेट का ये बैच ले सकते हो। ये 299 में अवेलेबल किया गया है सिर्फ और सिर्फ 2 दिनों के लिए, तो आप इसका ऑफर का फायदा उठाइए। जितने लोग भी पेट की तैयारी कर रहे हो, मात्र 27 से 28 दिन बचा है, बिल्कुल सिलेबस के अकॉर्डिंग यहाँ पर कंटेंट प्रोवाइड किए गए हैं जो कि आपको सब वीओडी फॉर्मेट में मिल जाएगा, यानी कि आपका जो पोर्शन वीक हो उस पोर्शन पर जाकर के आप अच्छे से तैयारी कर लीजिए, पकड़ अपनी मजबूत कर लीजिए, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे सब्जेक्ट हैं इसमें पेट में, तो आपका जो पोर्शन कमजोर हो उसको जाइए इसमें मजबूत कर लीजिए अपना। मात्र 299 में लास्ट टाइम है, रिस्क नहीं लेना है, अच्छे से आपको तैयार कर लेना है। कूपन कोड क्या यूज करना है, पेट PET two nine nine coupon code use करोगे आप तो आपको डिस्काउंट मिलेगा। वैसे कोई अगर इशू आता है तो आपको यहाँ पर व्हाट्सएप का जो आइकन बना है इस पर क्लिक करना है MJT ऐप पर जाकर के, तुरंत पहुंचोगे मेरे पास, मैं आपको बताऊंगा सॉल्यूशन कि अगर आपका कोई भी दिक्कत आ रहा है, कोई इशू आ रहा है तो कैसे रिजॉल्व किया जाए। आगे, हाल ही में किस देश ने अपनी पहली घरेलू निर्मित पनडुब्बी हाइकून का अनावरण किया? तो अभी हाइकून लॉन्च किया है दोस्तों ताइवान ने। पहला इंडिजीनियस ये बनाया गया सबमरीन है या कहें कि पनडुब्बी है, इन्होंने खुद का बनाया हुआ है ताइवान ने। ताइवान आप जानते हो कि चाइना के बगल में एक छोटी सी कंट्री है, यहाँ पर मैं आपको दिखा दूं, जैसे यहाँ पर ताइवान अगर आप मैप में देखोगे, ये रहा अपना प्यारा भारत, ये रहा बड़ा सा चाइना, इतना बड़ा है चाइना। और ताइवान देखोगे कहाँ पर है, ताइवान इतना है। और चीन जो है इसे इसे चीनी ताइपे बुलाता है, यानी कि कहता है ये मेरा ही हिस्सा है और इसको जब हम चाहेंगे तब कब्जा लेंगे। ताइवान जो है ये यूएस के सपोर्ट से यहाँ पर चाइना को, चाइना से टकराने के लिए तैयार है। मतलब आप देख रहे हो कि हाथी चींटी वाला जैसा मामला है, लेकिन ताइवान अड़ा हुआ है, खड़ा हुआ है। कारण है उसके पीछे ये राष्ट्रपति तसाई इंगवेन, इन्होंने कहा मैं झुकूंगी नहीं और ना ही मैं बिकूंगी, ठीक है, क्योंकि और कोई होता तो उनको खरीद भी लेता चाइना। राजधानी ताइपेई है और न्यू ताइवान डॉलर यहाँ की करेंसी है। अब आते हैं यहाँ पर बात की हाइकून की। हाइकून जो है इनका पहला इंडिजीनियस सबमरीन है, यानी कि पनडुब्बी है, जो इन्होंने खुद बनाया हुआ है। ताइवान से एक चीज और मैंने आपको बताया था कि ताइवान जो है ये 80% सेमीकंडक्टर का उत्पादन खुद करता है। यही कारण है कि यूएस भी इसके पीछे लगा हुआ है, वरना यूएस को क्या इतनी चिंता थी। 80% यहाँ पर सेमीकंडक्टर का प्रोडक्शन और सप्लाई पूरे दुनिया में होता है। हाल ही में जारी रिपोर्ट के अनुसार भारत की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बनी? तो दोस्तों अभी हाल ही में कांतार की एक ब्रांड फाइनेंस की रिपोर्ट आई है, उसमें सबसे वैल्यूएबल कंपनी भारत की बताई गई है टीसीएस। ये रिपोर्ट जान करके आप थोड़ा सा शौक भी होगे। टीसीएस को इन्होंने बताया सबसे वैल्यूएबल ब्रांड, ठीक है, चलता है बात। यहाँ पर देखिए ये पूरा मैं उसी वेबसाइट से लिया हुआ हूँ जाकर, ऑफिशियल ये रिपोर्ट है। देखिए दसवां साल इनका है, इसीलिए ये थोड़ा स्पेशली भी इसे लॉन्च किए हुए हैं। 2023 की मोस्ट वैल्यूएबल इंडियन ब्रांड्स की बात की जा रही है। यहाँ पर कहा गया है कि माइनस चार परसेंट की ओवरऑल वैल्यूएशन में कमी देखने को मिली है इस बार, ठीक है। यहाँ पर टॉप कंपनीज में अगर बात करें तो फर्स्ट पर टाटा कंसल्टेंसी सर्विसेज यानी टीसीएस, सेकंड पर एचडीएफसी बैंक है, थर्ड पर इंफोसिस है, फोर्थ पर एयरटेल, पांचवें पर एसबीआई है, छठे पर आईसीआई है और सातवें पर है एशियन पेंट, आठवें पर ये जियो को रखे हैं, ठीक है, जियो को देखो आठवें पर रखे हुए हैं। और वैसे अगर आप देखोगे फोर्ब्स वगैरह की लिस्ट में तो उसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज टॉप पर है। अब आप पूछोगे ये जादू कैसे? एक्चुअली में इन्होंने जियो को अलग प्रेजेंट किया है और रिलायंस इंडस्ट्रीज को अलग प्रेजेंट किया है, जो कि करना भी चाहिए। मतलब जियो जो है वो यहाँ पर समझ लो कि एक टेलीकॉम कंपनी कह सकते हो प्रॉपर रूप से, और रिलायंस इंडस्ट्रीज में आपके वहाँ रिफाइनरीज वगैरह भी आ जाते हैं, ठीक है। चलो तो यहाँ पर देखो कोटक महिंद्रा बैंक ये नौवें पर है और एचसीएल टेक जो है ये दसवें पर है। इन्होंने ब्रांड्स स्टडी नाम से एक रिपोर्ट जारी की है, कांतार ने जारी करता पूछा जाता है। अगला, हाल ही में झाड़ू दान पहल के माध्यम से इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स में अपनी जगह किसने बनाई है? तो दोस्तों ये झाड़ू दान जो है ना, ये एसपी सिंह का, एसपी सिंह लिखा गया है, एक्चुअल में यूपीएसआरटीसी का ये एक पहल था झाड़ू दान, जिसको एसपी सिंह ने लॉन्च किया। तो एसपी सिंह को बेसिकली ये अवार्ड दिया गया है, इन्हीं की ये पहल थी। झाड़ू दान पहल के तहत होता क्या था कि बस स्टेशन पर साफ सफाई वगैरह की जाती है। यूपीएसआरटीसी जो लोग यूपी से होंगे वो लोग रिलेट कर पा रहे होंगे, समझ रहे होंगे, जो डग्गा मार बसें चलती है ना वो यूपीएसआरटीसी ही चलवाता है, ठीक है। यूपीएसआरटीसी के model driving training and research institute के प्रिंसिपल हैं। इन्हीं की इस पहल की वजह से, जो कि है झाड़ू दान पहल, इसकी वजह से India book of world record में अपनी जगह बन पाई है। 2014 में पीएम मोदी का स्वच्छ भारत अभियान शुरू हुआ था, उसी के तर्ज पर इन्होंने भी अपना एक अभियान लॉन्च किया था। यूपीएसआरटीसी की अगर बात करें तो इसके अध्यक्ष हैं राजेंद्र कुमार तिवारी। कौन है? Rajendra Kumar Tiwari, Uttar Pradesh state road transport corporation. किस फिल्म को ऑस्कर 2024 के लिए सर्वश्रेष्ठ अंतर्राष्ट्रीय फीचर फिल्म की श्रेणी में भारत की ऑफिशियल प्रविष्टि, ऑफिशियल एंट्री के रूप में चुना गया है? तो वो फिल्म है दोस्तों 2018, everyone is a hero, 2018 everyone a hero. ये पिक्चर का नाम ही है, ये सन मत समझिएगा, ये पिक्चर का नाम ही है, कुछ इस प्रकार से आपको देखने को मिल जाएगा, एवरीवन is a hero 2018। तो ये बेसिकली केरल में जो बाढ़ आई थी 2018 में, उस पर ये बेस्ड फिल्म है। और छियानवेवां ऑस्कर अवार्ड समारोह जो मार्च में 2024 में होगा, उसमें भारत की तरफ से ऑफिशियल एंट्री के रूप में इसे भेजी गई है। ये मलयालम भाषा की फिल्म है और मलयालम भाषा की ये भेजी जाने वाली चौथी फिल्म है। इससे पहले अगर बताएं तो इससे पहले गुरु, इसके अलावा एडमिनते मकान अबू, जल्लीकट्टू, ये तीन और भेजी जा चुकी हैं मलयालम लैंग्वेज से। तो ये मलयालम लैंग्वेज की चौथी फिल्म है जो भारत ने रिकमेंड किया है, भेजा हुआ है ऑस्कर में एंट्री के लिए। जो एक चीज जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो पूछा जाएगा आपसे, इसके निर्देशक कौन है, डायरेक्टर कौन है, तो वह है जूड एंथनी जोसेफ। कौन है? जूड एंथनी जोसेफ। पिछली बार जब ऑस्कर अवार्ड दिया गया था, ऑस्कर अवार्ड को ही एकेडमी अवार्ड भी कहते हैं, अमेरिका में दिया जाता है, दुनिया का सिनेमा का क्षेत्र का सबसे बड़ा अवार्ड माना जाता है। तो उसमें नाटू नाटू सॉन्ग के लिए आर आर आर, जो आर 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 मूवी है ना, नाटू नाटू सॉन्ग को मिला था बेस्ट ओरिजिनल कैटेगरी में अवार्ड। इन्होंने गोल्डन ग्लोब भी जीता था और ऑस्कर भी जीता था। याद रखना, ये भी हो सकता है पूछ लिया जाए, पिछला करंट अफेयर पूछेगा तो ये पूछेगा। तो ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस रहे जो आपके आज के दिन से थे, आपने अच्छे से पढ़ा। अब हम लोग रिवीजन करेंगे कल वाला करंट अफेयर, इसको मैंने लास्ट में डाल दिया है ना। कारण ये है कि बहुत लोग हैं जो लोग चाहते हैं कि वो आज का ही करंट अफेयर देखें, लास्ट तक ना देखें। तो जिनको रिवीजन भी साथ में करना है वो लास्ट तक वीडियो यहाँ तक देखें, और जिनको रिवीजन नहीं करना है, आज का ही करंट अफेयर चाहिए, वो जा सकते हैं। और ये आपके फीडबैक पर शुरू किया गया। अगर आप लोग अच्छा लगे तो इसको कंटिन्यू करेंगे, नहीं तो कमेंट करके बताइएगा कैसा क्या रिस्पॉन्स है, उसी हिसाब से किया जाएगा। विश्व रेबीज दिवस कब मनाया गया? तो 28 सितंबर को मनाया गया। वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में भारत छप्पनवें स्थान पर है।
और अभी हाल ही में नेपाल टीम ने 300 रन बनाने वाली ये पहली टीम का एक रिकॉर्ड बनाया है। इसके अलावा बिहार के कैमूर जिले में बिहार को दूसरा टाइगर रिजर्व खोले जाने की अभी बातचीत चल रही है। सितंबर 2023 में media research users council India का सीईओ नियुक्त किया गया है, अध्यक्ष नियुक्त किया गया है शैलेश गुप्ता को। पीएम मोदी ने अभी Akashvani Dahod FM relay station Gujarat में शुरू किया है और अभी संपूर्ण क्षेत्र को आसान क्षेत्र घोषित किया गया है मणिपुर में, अफस्पा लगाया गया है। टाइम्स हायर एजुकेशन की वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग में भारतीय संस्थान Indian Institute of Sciences Bengaluru ये टॉप पर रहा है, टॉप 250 में इकलौता है। भारत ने अभी हाल ही में यूनाइटेड नेशन के साथ मिलकर ग्लोबल कैपेसिटी बिल्डिंग इनिशिएटिव पहल का शुभारंभ किया है और एम एस स्वामीनाथन जी का निधन हो गया है। भारत में ये ग्रीन रिवॉल्यूशन के जनक यानी हरित क्रांति के जनक माने जाते थे। तो इसका भी आपने कर लिया है रिवीजन। WhatsApp Channel JOIN कीजिए, इस पर वन लाइनर आपको भेजा जाता है और ये डेट थीम हुआ या फिर कोई भी मेन मेन चीज हुई वो भी आपको आगे आने वाले दिनों में भेजा जाएगा। जो भी रिवीजन वाले पेज होते हैं मैं वहां पर डाल दिया करूंगा। तो WhatsApp Channel आप लिंक डिस्क्रिप्शन में है, इसको जरूर JOIN कीजिए। क्वेश्चन ऑफ द डे की बात करेंगे। लास्ट डे मैंने आपसे पूछा था पहले कि आयुष्मान भारत डिजिटल मिशन की शुरुआत कब हुई, तो 2021 में हुई थी। और डब्ल्यूटीओ का हेडक्वार्टर पूछा जाए आपसे तो जिनेवा आप बता देंगे। आज आपको क्या बताना है, वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग में शीर्ष पर कौन है, टॉप पर कौन है। भारत की रैंक तो आपने जाना छप्पन है, टॉप पर यहाँ पर कौन है। टी ट्वेंटी आई में चौंतीस गेंदों में शतक किसने बना करके एक नया रिकॉर्ड बना दिया है। तो ये दोनों क्वेश्चन है आपके लिए, आप जो भी पता हो इसके बारे में डिटेल में जरूर आंसर करना। MJT ऐप डाउनलोड कीजिए, यहीं पर इसकी डिटेल वाली पीडीएफ भेजी जाएगी। Thank you so much for watching. मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।